आज हम TVS Apache RTR 200 4V के साथ Yamaha FZ25 का एक comparison करेंगे और ये ढूँढने की कोशिश करेंगे कि कौन सा बाइक वैल्यू फॉर मनी है। फर्स्ट पॉइंट जिसके बारे में हम बात करना चाहेंगे वो है लुक्स। यामाहा ने हमेशा से ही अपने बाइक्स की लुक के ऊपर खासा काम किया है और हमेशा से ही एक बेहतरीन रोड प्रेजेंस और बेहतरीन लुक ऑफर किया है। पर BS6 में अपग्रेड करते हुए यामाहा ने FZ25 के लुक्स के साथ कुछ ऐसा फेरबदल किया है जिससे कि FZ25 का लुक्स और भी बेहतरीन हो गया। इसका अंडरबेली काउलिंग, खास करके इसका हेडलैम्प का जो स्ट्रक्चर यामाहा ने बनाया, इससे इसका लुक बहुत ही एनहांस हो जाता है। इसका यूनिकली डिजाइंड DRL, एक प्रोजेक्टर हेडलैम्प ऐसे स्ट्रक्चर्ड है जिससे कि Yamaha FZ25 को एक एलियन लाइक लुक मिल जाता है। उसके साथ इसका कलर स्कीम, इसका कलर कॉम्बिनेशन, एक मास्कुलर स्टाइलिंग, सब कुछ मिला के Yamaha FZ25 एक muscular, solid looking, stylish motorcycle बन जाता है। अगर हम TVS Apache RTR 200 4V के बारे में बात करें तो इसके साथ भी TVS ने कुछ ऐसा ही ट्रीटमेंट करने की कोशिश की, मतलब कि वो हेडलैम्प को चेंज किया और थोड़ा बहुत ग्राफिक्स वगैरह में चेंज करके इसको नया लुक देने की कोशिश की है। Apache RTR 200 4V का जो BS4 model था उसमें जो हेडलैम्प था वो भी बहुत ही अच्छा दिखने वाला एक हेडलैम्प डिजाइन था, पर BS6 में अपग्रेड करते हुए TVS ने अपने Apache RTR 200 4V के हेडलैम्प को एक ऐसी डिजाइन देने की कोशिश की जिससे कि मोटरसाइकिल की लुक को और भी शार्प बनाया जा सके। मेरे राय में TVS ने Apache RTR 200 4V का जो हेडलैम्प डिज़ाइन इंट्रोड्यूस किया है ये एक पोलराइजिंग डिज़ाइन है। किसी किसी को ये बहुत अच्छा लग सकता है, किसी किसी को ये अच्छा ना भी लग सकता है, किसी किसी को इसका BS4 वाला हेडलाइट का डिज़ाइन बेहतर लग सकता है। पर ओवरऑल TVS की जो कोशिश है ये कुछ हद तक कामयाब है। इस नया headlight design TVS Apache RTR 200 4V को एक शार्प लुक ऑफर करता है। इसके साथ साथ TVS ने इसके ग्राफिक में भी कुछ फेरबदल किया है। कुछ स्पोर्टियर ग्राफिक का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है जो कि इस मोटरसाइकिल के लुक को बेहतरीन बनाता है। पर अगर लुक्स के मामले में बात करें तो ऑफ कोर्स Yamaha FZ25 यहाँ पे बाजी मार लेता है। इसका मतलब ये नहीं कि TVS Apache RTR 200 4V का लुक भी कुछ खराब है, ये भी एक बेहतरीन लुक है, ये भी एक शार्प लुक है जो किसी किसी को बहुत ही ज्यादा पसंद आता है। तो एक सेंटेंस में कहें तो Yamaha FZ25 का एक मस्कुलर स्टर्डी लुक है और TVS Apache RTR 200 4V का एक शार्प स्पोर्टी लुक है।
नेक्स्ट हम बात करना चाहेंगे मीटर कंसोल के बारे में। Yamaha FZ25 TVS Apache RTR 200 4V से ज़्यादा कॉस्टली मोटरसाइकिल है और इसी हिसाब से अभी हम कंपेयर करेंगे कि कौन सा मोटरसाइकिल आपको बेहतरीन फीचर्स ऑफर करता है। तो इसके मीटर कंसोल के अगर हम बात करें तो TVS Apache RTR 200 4V में आपका जो मीटर कंसोल मिलता है ये एक completely well laid out and fully informative meter console आपको देखने को मिलता है, जिसके साथ स्मार्ट एक्स कनेक्ट जैसा एक स्मार्ट फीचर भी इंक्लूड किया गया है। पर Yamaha FZ25 में जो मीटर कंसोल लगाया गया है इसमें कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन ही मिलता है, इसमें आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर भी नहीं मिलता है। ये दिखता भी छोटा है, पर किसी किसी को ये Yamaha FZ25 का जो मीटर कंसोल है ये सफिशिएंट लग सकता है। पर अगर हम TVS Apache RTR 200 4V के साथ इसके मीटर कंसोल की comparison करें तो ऑफ कोर्स TVS का मीटर कंसोल बेहतरीन है, क्योंकि इसमें ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिलता है और सब कुछ वेल लेड आउट है। इसके साथ स्मार्ट एक्स कनेक्ट जैसे फीचर मिलता है, पर FZ में एक कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन ही मिलता है और गियर पोजीशन इंडिकेटर जैसे एक ट्रेंडी इंफॉर्मेशन वहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है। और स्मार्ट एक्स कनेक्ट जैसे फीचर तो यामाहा ने आज तक किसी भी मोटरसाइकिल में इंट्रोड्यूस नहीं किया है। अगर इंजन की बात करें तो यामाहा और TVS दोनों ने ही अपने मोटरसाइकिल में बहुत ही बेहतरीन इंजन का इस्तेमाल किया है। Yamaha FZ में इस्तेमाल किया गया है एक 250 सीसी का मोटर और TVS Apache RTR 200 4V में इस्तेमाल किया गया है एक 200 सीसी मोटर। ये दोनों ही बाइक फ्यूल इंजेक्टेड है, इसलिए दोनों का ही फ्यूल एफिशिएंसी बेहतरीन है। नेक्स्ट जिस फीचर के बारे में हम बात करना चाहेंगे वो है GTT, glide through technology. ये जो टेक्नोलॉजी है ये कंजेस्टेड सिटी ट्रैफिक में अपने बाइक को चलाने में बहुत ही मददगार एक टेक्नोलॉजी है, जो कि आपको सिर्फ TVS Apache RTR 200 4V में मिलता है। ऐसे GTT technology जैसे कुछ भी टेक्नोलॉजी आपको Yamaha FZ25 में देखने को नहीं मिलता है। ये ग्लाइड थ्रू टेक्नोलॉजी जो है ये क्लच को छोड़ के सिर्फ गियर में मोटरसाइकिल को डाल के धीरे-धीरे जाने का एक टेक्नोलॉजी है। ऐसे टेक्नोलॉजी Yamaha FZ में आपको देखने को नहीं मिलता है। ये दोनों ही बाइक डुअल चैनल ABS के साथ आता है, पर TVS Apache RTR 200 4V में एक खास फीचर दिया जाता है जिसको बोलते हैं कि RLP control, मतलब कि rear wheel lift off protection control, जिससे कि पैनिक ब्रेकिंग के वक्त या किसी भी एडवर्स सिचुएशन में ब्रेकिंग के वक्त आपका रियर व्हील जो है वो ABS के खास एक्शन की वजह से लिफ्ट ऑफ नहीं होता, हवा में उछलता नहीं। इससे आपका सेफ्टी और भी बेहतरीन हो जाता है। पर ऐसे RLP control Yamaha FZ के साथ आपको नहीं मिलता है। ऑफ कोर्स Yamaha FZ25 का ब्रेकिंग बहुत ही बेहतरीन है। ये मोटरसाइकिल भी डुअल चैनल ABS के साथ आता है, पर TVS Apache RTR 200 4V के साथ ये RLP control add होने के वजह से इसका रोड सेफ्टी बेहतरीन हो जाता है और इस मामले में ये FZ25 से आगे निकल जाता है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है slipper clutch. TVS Apache RTR 200 4V में आपको एक स्लीपर क्लच मिलता है, जिससे कि क्विक गियर डाउन शिफ्टिंग के वक्त रिवर्स टॉर्क की वजह से आपका बैलेंस बिगड़ता नहीं और आप क्विक शिफ्टिंग के वक्त बेहतरीन कंट्रोल्ड वे में अपने बाइक को चला सकते हैं। पर Yamaha FZ25 में ऐसा स्लीपर क्लच का इस्तेमाल नहीं किया गया है। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सेफ्टी फीचर माना जा सकता है। ये स्लीपर क्लच आपको TVS Apache RTR 200 4V में मिलता है, पर Yamaha FZ25 में अभी तक नहीं मिलता है। अगर व्हील्स के बात करें तो Yamaha FZ25 में आपको रेयर में 140 सेक्शन का और फ्रंट में 100 सेक्शन का टायर देखने को मिल जाता है। पर TVS Apache RTR 200 4V में आपको रेयर में 130 सेक्शन का और फ्रंट में 90 सेक्शन का टायर देखने को मिल जाता है। तो अगर टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे Yamaha FZ25 बाजी मार लेता है क्योंकि इसमें वाइडर टायर लगा है। पर ये बात ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए कि FZ25 जो है ये एक 250 सीसी का मोटरसाइकिल है और TVS Apache RTR 200 4V जो है ये एक 200 सीसी मोटरसाइकिल है। और एक फीचर के बात हम जरूर करना चाहेंगे वो है चेन। Apache RTR 200 4V में जो चेन का इस्तेमाल किया गया है वो चेन एक ब्रास प्लेटेड चेन है। ये एक नया किस्म का चेन अपाचे ने TVS RTR 200 4V में इस्तेमाल किया है, पर यामाहा में आपको कन्वेंशनल चेन ही देखने को मिलता है। पर इसका मतलब ये नहीं कि यामाहा का जो चेन इस्तेमाल किया गया है वो TVS के चेन से इंफीरियर है, वो भी बेहतरीन एक चेन यामाहा ने इस्तेमाल किया है। यामाहा की बिल्ड क्वालिटी के बारे में कुछ बात हो ही नहीं सकता है क्योंकि यामाहा एक बहुत ही बेहतरीन मैन्युफैक्चरर है और उनका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन होता है। पर TVS ने ये जो एक नया टच अपने चेन में दिया है ये इसकी लुक को और भी एनहांस करता है और ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस इंस्पायरिंग है। Yamaha FZ25 and TVS Apache RTR 200 4V इन दोनों मोटरसाइकिल में ही आपको LED headlamp setup देखने को मिल जाता है। एपाचे का जो ये नया हेडलैम्प सेटअप है ये बेहतरीन लाइट थ्रो प्रोवाइड करता है किसी भी लाइटिंग सिचुएशन में। और अभी FZ25 का लाइट थ्रो कैसा है ये अभी देखना बाकी है क्योंकि अभी ये उपलब्ध नहीं है मार्केट में। जब ये मार्केट में उपलब्ध हो जाएगा तभी हम इसका टेस्ट राइड लेंगे और इसके ऊपर डिटेल्ड कुछ वीडियोस बनाएंगे। तो ओवरऑल अगर डिज़ाइन की बात करें तो इसमें मेरे हिसाब से Yamaha FZ25 TVS Apache RTR 200 4V से थोड़ा सा आगे निकल जाता है। अगर फीचर्स एंड सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे clearly TVS Apache RTR 200 4V आगे निकल जाता है। अगर ओवरऑल पैकेज के बारे में बात करें तो ऑफ कोर्स Yamaha FZ25 एक जांचा परखा और बेहतरीन मोटरसाइकिल है, पर पैकेज के हिसाब से TVS Apache RTR 200 4V Yamaha FZ25 से दो कदम आगे निकल जाता है, क्योंकि इसमें जो सेफ्टी फीचर्स दिया गया है ये Apache RTR 200 4V को Yamaha FZ25 से आगे ले जाता है। तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि मैंने जो पॉइंट रेज की है ये वैलिड है कि नहीं, और आपको क्या लगता है कि कौन सा मोटरसाइकिल बेहतरीन है और वैल्यू फॉर मनी है। FZ25 एक 250 सीसी मोटरसाइकिल है, इसका प्राइस भी ज़्यादा है TVS Apache RTR 200 4V से। TVS Apache RTR 200 4V एक 200 सीसी मोटरसाइकिल होते हुए भी इसमें बहुत सारा सेफ्टी फीचर्स और बहुत सारा फीचर्स ऐसे दिया गया है जैसे कि RLP, slipper clutch, smart X connect, ये सब सेफ्टी फीचर्स अपाचे को Yamaha FZ25 से बेहतरीन मोटरसाइकिल बनाता है। Now the final decision is yours. Please let me know in the comment section which motorcycle do you think the better one. तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।